दोस्तो एबात उन दिनों के है जब HD बर्मन साहब को पहला हट आटक आया था पहले हट आटक के बाद वो काफी बिमार चल रहे थे और इन दोरान बड़ी-बड़ी बैनर की फिल्म में उनसे दूर होती गई और वो फिल्म में अन्य म्यूजिक डारेक्टरों को मिली कि HD बर्मन जी के अलावा उनके फिल्मों को कोई और संगित दे दे जब गाइड फिल्म के लिए HD बर्मन जी म्यूजिक नहीं दे पा रहे थे एक ही गाना उन्होंने कंप्रिट किया था और उसके बाद वो बिमार हो गए थे HD बर्मन जी ने देवनन साब को कहा वो फिल्म किसे और म्यूजिक डारेक्टर को दे सकते है मगर देवनन ने इसके लिए मना किया उन्हें ने कहा एक गाने के साथ ही वो फिल्म रिलिज करना पसंद करेंगे मगर ओ केसी और म्यूजिक डायर्डर को फिल्म नहीं देंगे मगर ऐसे कई फिल्म डायरेक्टर थे जिन्होंने उनका साथ नहीं दिया इनमें हम नाम ले सकते है गुरदत साब का गुर्दत साब की जितने भी फिल्मे हिट हुए थी उसमें HD बर्मन जी का रोल बहुत बड़ा था जब वो बिमार हो गए तो उन्होंने गुर्दत साब को कहा कि उनके बेटे आडी बर्मन इस फिल्म के लिए काम कर सकते हैं और उन्होंने एक गाना भी इसके लिए कमपोज किया और ओगाना रेकॉर्ड भी हो गया था और ओगाना उन्होंने गुर्दत साब को सुनाया वो गाना गाया था महमद रफी साब ने गाना बड़ा लाजवाप था फिर भी वो गाना गुर्दत साब को इतना पसंद नहीं आया और उन्होंने राहुद्य बर्बन जी को काम देने से मना किया मगर जो गीत रफी साब ने बहारे फिर भी आयेगी इस फिल्म के गाया था एक गीत बड़ा बेमिसाल था फिर भी एक गीत गुर्दत साब को पसंद नहीं आ रहा था उन्होंने सोचा कि ओपीनेयर साब को रिक्वेश्ट की जाए कि ओओ इस फिल्म के लिए मुजिक दे दे फिर उन्होंने ओपीनेयर साब को रिक्वेश्ट की उन्होंने कहा कि इस डी बर्मन जी बीमार चल रहे है इसलिए आप इस फिल्म को मुजिक दे बाद में उपी नईयर साहब ने इस फिल्म को मुजिक दिया बगर दोस्तो इसडी बर्मन जी के बुरे वक्त में उनके पीछे खड़े रहे देव साहब देवानन साहब को उनके उपर पूरा भरोसा दा और जैसे ही गैड फिल्म रिलिज होई और गैड के सभी गाने सुपर डूपर हिट हो गए और उसके बाद फिल्म बननी थी जेल थिप जेल थिप के भी गानी बन रहे थे और उस दवरान आडी बर्मन बड़े एक्टिवली काम कर रहे थे आड़ी बर्मन को ओ धून याद आ गई जो उन्होंने भारे फिर भी आएगी इस फिल्म के लिए बनाई थी और ओगीत रफी साब ने गाया था तो वही धून लेके वही कमपोजिशन लेके आड़ी बर्मन जी ने एक गीत बनाया जो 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 एल्थी फिल्म का सोपर हेट गीत हो गया और गाना था अधिल नए होता बेचारा कदम नए होते आवारा जो खूबशूरत कोई अपना हमसफर होता हो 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 ए दिल ना होता बेचारा कदम ना होते आवारा जो खूब सूरत कोई अपना हम सफर होता हो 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 और इस गीत को किशुर कुमार जी ने बड़े ही कमाल के अंदाज में गाया और इस गीत में किशुर कुमार जी ने यॉर्डिंग का यूज बड़ी ही बड़ी आतरी के सिकिया था और ये गाना बड़ा सुपरेट रहा और इस गाने का म्यूजिक और जिस तरह से किशुर कुमार जी ने इसे गाया था इसका कोई चवाब ने और किशुर कुमार जी के आ जो वर्जन रफिय साम ने गाया था वर्जन रिलिज नो हो सका वर्जन फिल्म में ना आ सका मगर जो किशुर कुमार ने यही वर्जन पे यही कंपोजिशन पे नए शब्दों के साथ जब एक गीत गाया तो गीत बड़ा कामियाब हुआ बड़ा ही सुपरेट हुआ आज भी हम सब लोग इस गीत के दीवाने है तो दोस्तों आप यह दोनों भी वर्जन सुन सकते हैं तो दोस्तों आप ही तै करिये किसका वर्जन ज़्यादा भीतर था मगर दोस्तों इस गीत का असल फाइदा हुआ किशुर कुमार को क्योंकि एक गीत चितरित हुआ देव साब पे दिवानन साब ने इस गीत पे बड़ी जबरदस एक्टिंग के थी और लोग उनके दिवाने हो चुके थी मगर अनफॉचनेटली रफिस साब का गीत उस वक्त रिलिज नहो सका एक गीत चितरित होने वाला था गुरुदत साब पे गुरुदत साब टेन में बैटते है और एक गीत वह पे गाते है ऐसी सिच्वेशन थी मगर एगाना उन पे चितरित नहो सका और ना एगाना रिलेज हो सका तो देवानन हमेशा ही इस डिबर्मन और आडिबर्मन जी को सपोर्ट करते रहे और इस भरोसे का उन्हें बड़ा फाइदा हुआ उनके हर फिल्म के गीत सुपरेट होते ही थे तो दोस्तो इस प्रकार की और कुछ नए नए कहानियां मैं आपके लिए लेकर आऊंगा अगर आपने ये चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तो इसे सब्सक्राइब करें जय हिंद जय भारत